तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? क्लास नाइन्थ के बच्चे, बहुत सीधे बच्चे, बहुत छोटे बच्चे और बहुत अच्छे बच्चे। पक्का आई होप आप बहुत अच्छे होंगे सारे बच्चे। और क्लास नाइन्थ की साइंस और उसका भी एक tough chapter tissues from biology हमेशा आपके सर का दर्द इंक्रीज करता रहता है। तो मेरे पास हैं कुछ प्रैक्टिस के लिए अच्छे से क्वेश्चंस, जिससे कि आप इस चैप्टर को थोड़ा सा कंट्रोल में करें और आपको पक्का ये चैप्टर याद हो जाए। ओके बच्चों, तो बस पढ़ते रहिए, सीखते रहिए TISSUES. ओके, चलिए पहला क्वेश्चन ये है हमारे सामने। Which of the following tissues provide mechanical sorry provide flexibility and mechanical support to the plant organ. एक मिनट मैं दे रहा हूँ आपको, एक मिनट दे रहा हूँ जिससे कि आप इसका आंसर अपने आप बता सकें मुझे किस किस को इस क्वेश्चन का आंसर आता है। वो कौन है, वो कौन है जो flexibility and mechanical support provide करता है? वो कौन है, वो कौन है? आंसर मिल गया होगा आपको, लिखा हुआ है सारे के सारे बच्चों के पास नोट्स में, that is collenchyma. Collenchyma is the right answer. आ गया कि नहीं आ गया? तो अब ये मैथ्स नहीं है या कोई फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स नहीं है कि डेरिवेशन के आप इसको सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके आंसर निकालेंगे। इसमें तो बस क्वेश्चन लिखा हुआ है और आपको याद है तो टिक मारेंगे, नहीं याद है तो बस कुछ नहीं करेंगे, बैठे रहेंगे। तो याद रखिए और टिक मारते रहिए। ओके बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर टू। आप पढ़िए और मुझे बता दीजिए। Cell walls of sclerenchyma are rich in. Sclerenchyma की जो सेल्स होती हैं वो किस चीज़ में रिच होती हैं, मतलब उनके पास क्या चीज़ ज़्यादा होती है? सेलुलोज, पैक्टिन, लिग्निन और हेमीसेलुलोज। कौन सा, कौन सा, कौन सा? पक्का आपको अपना आंसर मिल गया होगा, मिल गया होगा आपको अपना आंसर, क्योंकि इसमें रिच होता है that is lignin, cement like structure. आ गया कि नहीं आ गया बता दीजिए, जिससे कि हार्डनेस बढ़ती है। आ गया कि नहीं आ गया? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके लिए। Select tissue which has storage function. कौन है जो स्टोरेज करता है? वो कौन है जो, कौन है जो स्टोरेज करता है? कौन स्टोरेज करता है बोलिए? स्क्लेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, जाइलम और पैलेनकाइमा। जल्दी से बता दीजिए, एक मिनट है आपके पास सोचने के लिए, जल्दी से सोचिए।
वो कौन है, वो कौन है जो स्टोरेज करता है? वो कौन है, वो कौन है? वो पैरेन्काइमा है। आ गया कि नहीं आ गया बता दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपके सामने, tracheids, vessels and wood fibres. ये सारे सारे आपको अच्छे से पता है। जाइलम पैरेन्काइमा, सॉरी जाइलम टिश्यू की बात कर रहा है। And parenchymatous tissue are found in, किसमें? जाइलम, कैम्बियम, कॉर्टेक्स और फ्लोअम। किसमें होती है बता दीजिए। सब कुछ, ये सब कुछ काय में होता है? अरे यार आंसर तो मैंने पहले बता दिया आपको, जाइलम में होता है भैया, जाइलम में, जाइलम में किस किसमें होता है बोलो? जाइलम में। तो ये सारी सारी चीज़ें, जाइलम एक टिश्यू होता है, आपने पढ़ा था जाइलम एंड फ्लोअम, है ना। तो जाइलम रूट्स में फूड्स, आ, मतलब वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब करके प्लांट के दूसरे पार्ट तक ट्रांसपोर्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, question number six, the husk of coconut is made up of. Husk of coconut, coconut का हस्क किस चीज़ से बना हुआ होता है? सारे बच्चों को पता है और सारे बच्चों को इसका आंसर भी आता है। जल्दी से टिक मारेंगे सारे लोग, जल्दी से टिक मारेंगे, जैसे फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट होता है ना केबीसी में, ऐसे ही। बिल्कुल सही जवाब जैन साहब, जैन साहब बिल्कुल सही जवाब दिया है आपने, और दैट इज स्क्लेरेन्काइमा। आगे कि नहीं आ गया? सब कुछ लिखाया हुआ है कॉपी में, आपको बस याद करना है और मेरे साथ केबीसी खेलना है। ओके बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसमें थोड़ी खतरनाक सी चीज़ है। खतरनाक सी चीज़ का मतलब आपको इसमें तीन चीज़ें दी हुई हैं। Which element has, which element of xylem, xylem का कौन सा वाला एलिमेंट होता है जो हेल्प करता है transport of water and minerals में, स्टोर फूड जो फूड को स्टोर करता है, and provide mechanical support. Xylem का कौन सा पार्ट है जो ये काम करता है? मैंने आपको ऑप्शन दिए हुए हैं चार। पहला वाला ऑप्शन ये है कि स्टोर्ड फूड और help in sideways flow of water, ये सारा के सारा काम तो जाइलम पैरेन्काइमा करता है साहब। दे आर सपोर्टिव, सपोर्ट का काम करने का जो आपने सपोर्टिव पूछा था वो काम फाइबर का है। Help in transportation and mineral of water, ये काम ट्रैकिड्स और वेसल्स का है। ठीक है कि नहीं ठीक है? अब सेकंड ऑप्शन ये दिया हुआ है कि नहीं नहीं नहीं, पहला वाला तो झूठ बोल रहा था, पहला वाला तो झूठ बोल रहा था, झूठ बोले कौवा काटे। पहला वाले ने झूठ बोला, नहीं सर, जाइलम पैरेन्काइमा का काम है स्टोर फूड को स्टोर करना, Help in sideways flow of water. Xylem fibre का काम है transportation of water and minerals, और ट्रैकिड्स का काम है सपोर्टिव। नहीं सर, ये बी वाला भी झूठ बोल रहा है, सी वाला सच बोल रहा होगा, पढ़ के देख लो। सी वाले ने लिखा है कि जाइलम पैरेन्काइमा सपोर्टिव होता है और फाइबर फूड स्टोर करता है, साइडवेज फ्लो ऑफ वाटर करता है, tracheids transportation of mineral and water करता है। और ये फोर्थ वाला कह रहा है, फोर्थ वाला कह रहा है कि जाइलम पैरेन्का का, जाइलम पैरेन्काइमा का काम है फूड को स्टोर करना, help in sideways flow of water, they are supportive, ये जाइलम फाइबर का काम है। ट्रैकिड्स का काम है they help in transportation of mineral and water. तो कौन सा वाला ऑप्शन आपको सही लग रहा है? मतलब सीधे सीधे कहने का इसने एक नंबर में जान ले ली बच्चों की। मतलब जाइलम पैरेन्काइमा, जाइलम फाइबर्स और ट्रैकिड्स एंड वेसल्स, इन सारी चीज़ों के फंक्शंस पूछ लिए उसने एक नंबर में। है कि नहीं है खतरनाक चीज़? तो मतलब जब आपको तीन चीज़ों के फंक्शंस आते होंगे तब आपको ये एक नंबर मिलेगा। एक नंबर, पता चला कितना कीमती होता है एक नंबर। चलिए, तो आपका आंसर आपको मिल गया होगा अगर आपको सारे फंक्शंस याद हैं तो। This is the right answer. Xylem parenchyma food store करता है, साइडवेज वाटर का फ्लो करता है, और जाइलम फाइबर सपोर्टिव होता है, tracheids and vessels they help in transportation of mineral and water. Okay बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। पढ़िए अपने आप से और बताइए क्या होगा इसका आंसर। कितना इजी क्वेश्चन है। Long tree has several branches, चलो भाई ये तो सब जानते हैं, सेवरल ब्रांचेस होती हैं। The tissues of the tissues that help in the sideways conduction of water in the branches is, अभी तो पढ़ा था भाई, अभी अभी पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? तो कौन बताएगा? चलिए क्या पढ़ा था अभी अभी जो फंक्शंस लिखे थे, क्या लिखे थे उसमें, बोलिए कौन सा है, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए। पीयूष भाई जल्दी बताओ, पीयूष भाई जल्दी बताओ, साक्षी जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जयेश, रिधिमा जल्दी बताओ। अभी अभी तो पूछा था, अभी अभी तो बताया था मैंने, जब तीन फंक्शन थे उसमें, दैट इज जाइलम पैरेन्काइमा। चलिए B option is the right option. चलिए खान साहब, खान साहब ये क्वेश्चन तो खान साहब बताएंगे। उमर खान जल्दी बताइए। Parenchyma cells containing air cavities are called. अरे parenchyma plus air is equal to what? संधि, संधि, संधि सीखी थी ना, संधि, संधि होती है ना हिंदी में। पैरेन्काइमा प्लस एयर क्या बन जाएगा?
सोचो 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 सोचो, जल्दी बता दो। यस, बहुत अच्छा जवाब दिया आपने रिधिमा। ईशा पाठक, बिल्कुल सही जवाब दिया आपने ढंग से, दैट इज एरेनकाइमा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई सबको? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए ये रहा, व्हाट इज क्लोरेनकाइमा? ये क्या चीज़ होती है? मतलब सीधे सीधे क्लोरेनकाइमा की डेफिनेशन पूछ रहा है आपसे, क्लोरेनकाइमा क्या होता है? It is a simple permanent tissue होता है। अच्छा, it is parenchymatic tissue of green leaves and stems, इसमें ग्रीन लीव्स होती हैं, स्टेम्स होते हैं। It is photosynthetic in nature, इसमें फोटोसिंथेसिस होती है, या ऑल ऑफ द अबव, सारी चीज़ें होती हैं, जे वाली भी होती है, जे भी होती है, जे भी होती है। याद रखिए एक ऑप्शन टिक मारने का मतलब है कि बाकी सब गलत हैं। अगर आपने ऑप्शन ए लगाया है इसका मतलब ये है कि ए वाला सही है, बी सी डी ये सब गलत हैं, तभी तो ए वाला ऑप्शन मारते हैं। बी वाला ऑप्शन मारने का मतलब ये है कि ए वाला, सी वाला और डी वाला ये सब गलत हैं, इसीलिए बी वाला सही है। अब ये देख लीजिए बस कि अगर आप ये वाला लगाएंगे ए वाला, इसका मतलब बी सी डी सब गलत हुए आपके हिसाब से। अगर आपने सी वाला ऑप्शन लगाया इसका मतलब ए बी और डी ये सब गलत हुए, तो ये गलत बात है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए पहली बात भी सही है, दूसरी बात भी सही है, तीसरी बात भी सही है, आप किसी को गलत नहीं कह सकते, तो पक्का आपको ऑप्शन लगाना पड़ेगा डी, ऑल द अबव। आ गया बेटा, ये सारे काम क्लोरेनकाइमा के हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन, ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर। इसमें लिखा है which of the following help in increasing the width and girth of the plant. ओ बेटे, increasing the width and girth of the plant. आपको ध्यान होगा मैंने ऐसे करके एक स्ट्रक्चर बनाने से बताया था आपको, ऐसे स्ट्रक्चर बनाया था एक, यहाँ पर एक टिश्यू बनाया था ऐसे करके, ऐसे करके, याद है कि नहीं याद है बता दीजिए। एक टिश्यू यहाँ पर होता था, एक टिश्यू यहाँ पर होता था, कौन विड्थ और एक यहाँ पर होता था जो लेंथ को इंक्रीज करता था। तो बता दीजिए मुझे जल्दी से, जल्दी से कौन है जो इंक्रीज विड्थ एंड गिर्थ, वो कौन है जो, कौन है जो इंक्रीज करता है किसको, विड्थ एंड गिर्थ, दैट इज, बता दो बच्चों, मुझे पता है सारे बच्चों का आंसर आ गया है, जैन साहब को तो सबसे पहले ही आ गया है, है जैन साहब, that is answer B, very good girl है जैन साहब, पक्का। आई होप कि आप टेंथ क्लास में बहुत अच्छा करेंगी और 95 प्लस मार्क्स जरूर लाएंगी सारे सब्जेक्ट्स में। ओके बच्चों, ओके जैन साहब, ऑल द बेस्ट।
क्वेश्चन नंबर इलेवन ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसमें लिखा है बेटा find the living cells that provide mechanical strength to the plant. वो लिविंग सेल कौन सी है जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ देती है? पहली चीज़ स्ट्रेंथ देती हो, दूसरी चीज़ लिविंग हो। आ गया कि नहीं आ गया? ढूंढो जल्दी से, ढूंढो जल्दी से, जल्दी से ढूंढ दीजिए वो कौन है, वो कौन है जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी देता है और लिविंग भी होता है। पक्का आपका आंसर मिल गया होगा, that is option number B, collenchyma. Okay बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये वाला है। इसमें लिखा है which of the following meristems help in increase in girth of the stem. Girth of the stem को कौन बढ़ाता है? अभी अभी मैंने बताया था गिर्थ एंड विड्थ वाला, इसमें गिर्थ बोला है विड्थ बोला ही नहीं है, तो पक्का वही क्वेश्चन होगा, दैट इज लेटरल मेरिस्टेम। आगे आगे नहीं आगे बता दीजिए। चलिए नेक्स्ट पार्ट ये रहा हमारे सामने, फाइंड आउट इनकरेक्ट स्टेटमेंट। ओ बेटे इनकरेक्ट स्टेटमेंट का पता लगाना है, यानी कि इसमें कुछ चीज़ गलत बोल दी है एक, यानी कि इसमें चार बातें लिखी हुई हैं, चार बातों में से एक बात गलत है। अब कौन सी वाली गलत है ये आपको पता लगाना है। पहली बात तो ये parenchymatous tissues have intercellular space, इसके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस होता है। Collenchymatous tissue are irregularly thickened at the corner, corner पर थिक होते हैं और इरेगुलरली थिक होते हैं। Apical and intercalary meristem are permanent tissues, ये परमानेंट टिश्यूज होते हैं। Meristem tissues in its early stage lack vacuoles, उसमें वैक्यूल्स नहीं होते। तो कौन है जो इनकरेक्ट है? वो कौन है, वो कौन है जो इनकरेक्ट दिया है? क्या इनकरेक्ट है बता दीजिए। This is the incorrect. Apical and intercalary meristems are permanent tissues, ये इनकरेक्ट सेंटेंस है, बाकी सारे सही हैं। आगे आगे नहीं आगे बता दीजिए, पक्का सबको समझ में आ रहा है बच्चों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। इसमें लिखा हुआ है tracheids, vessels, wood fibre, parenchymatous tissues are found in, किस में पाए जाते हैं ये, किसमें पाए जाते हैं ये? ये क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है, कई कई बार इस क्वेश्चन को कभी घुमा के, कभी फिरा के, कभी मेकअप करके, कभी कुछ करा के, कभी पैंट पहना के, कभी साड़ी पहना के, चेंज कर करके शक्ल इसकी ये क्वेश्चन पूछता रहता है। आगे आगे नहीं आगे बता दीजिए। तो ये कह रहा है कि tracheids, vessels, wood fibres and parenchymatous tissues are found in, काय में मिलते हैं? अरे कॉमन सेंस की बात है, अभी अभी दो क्वेश्चन किए हमने इसके जैसे, जाइलम टिश्यू है जी। आ गया बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आपको मैच करने हैं, मैच द कॉलम। ये मैच द कॉलम तो बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं, नर्सरी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, हर साल हर क्लास में मैच द कॉलम हम पढ़ते हैं, पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं बता दीजिए। तो चलिए आज फिर पढ़ लीजिए। हाँ, फिर वही बात, एक तरफ ये सारे के सारे आपको TISSUES के नाम दिए हुए हैं और एक तरफ ये सारे के सारे उनके क्या हैं बता दीजिए, फंक्शंस हैं। तो आपको आ, मैच करने हैं कि कौन सा किसका फंक्शन है। देखिए parenchyma, sclerenchyma, tracheids and aerenchyma, इनके फंक्शंस दिए हुए हैं। वाटर ट्रांसपोर्ट करना, provide buoyancy to aquatic plants, storage, division और मैकेनिकल स्ट्रेंथ। तो आप एक एक को मिलाते जाइए, कौन सा टिश्यू कौन सा फंक्शन देता है, ठीक है ना। तो पैरेन्काइमा वाला, पैरेन्काइमा अभी अभी आपने पढ़ा था, ये रहा, ए के साथ आर, ए के साथ आर, क्योंकि पैरेन्काइमा का काम है स्टोर करना और डिवीजन करना। अब नेक्स्ट है बी वाला पार्ट, स्क्लेरेन्काइमा, वाटर ट्रांसपोर्ट करता है या बायंसी देता है या मैकेनिकल सपोर्ट देता है। अरे मैकेनिकल सपोर्ट देगा, डेड सेल्स होती हैं, है ना, तो यानी कि बी के साथ एस। चलिए ट्रैकिड्स का काम क्या है, अभी अभी पढ़ा था आपने, अभी अभी पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? एक एक चीज़ दो दो तीन तीन बार रिपीट हो जाएगी तो मैं याद हो जाएगी ना। चलिए ट्रैकिड्स का काम होता है, ट्रैकिड्स का काम होता है बता दीजिए क्या, अभी पढ़ा था आपने ऊपर वाले क्वेश्चन में, पानी को, वाटर को ट्रांसपोर्ट करना, यानी कि सी के साथ आएगा पी। अब बाकी एयरनकाइमा अभी भी पढ़ा था, पैरेन्काइमा में एयर मिल जाती है, एयरनकाइमा जब एयर मिल जाएगी तो वो क्या हो जाएगा, बायंसी। बायंसी का मतलब थोड़ा सॉफ्ट जैसा हो जाएगा, तो इसका मतलब ये, तो डी का मतलब क्यू। अब मैच कर दीजिए कौन सा वाला है ये, ये है आपका ये, देखिए मैच हो गया कि नहीं हो गया, ए के साथ आर, ए के साथ आर, बी के साथ एस, सी के साथ पी और डी के साथ क्यू। ठीक है कि नहीं ठीक है, ये सब के सब गलत है। चलिए ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा हमारे सामने। ये एक असर्शन और रीज़न वाला क्वेश्चन है और असर्शन और रीज़न सारे बच्चों को बहुत परेशान करते हैं, सर कैसे करना है समझ में नहीं आती, सब एक जैसे लगते हैं मुझे तो। अब टिक किस पे मारूं, ठीक है। चलिए इसमें लिखा है in each of the following questions a statement of assertion is given. आपको एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, एक असर्शन का स्टेटमेंट दिया हुआ है, है ना, and a corresponding statement of reason, और उसके आगे उसका एक रीज़न दिया हुआ है। मतलब कोई एक बात बोली है वो असर्शन है, फिर उस बात का उसने रीज़न बताया है, वो रीज़न है, है ना। वो सब आपको नीचे दिए हुए हैं गिवन बिलो, है ना। तो of the statement given below mark the correct answer as. Correct answer आपको मार्क करना है। कैसे? आपका आंसर ए होगा अगर both assertion and reason are true and reason is correct explanation of assertion. अगर रीजन और असर्शन दोनों सही हों और रीजन उसको सही तरीके से एक्सप्लेन भी कर पा रहा है तो आपका ऑप्शन ए होगा। Both assertion and reason are true सही तो हैं but reason is not correct explanation, ये उसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा, तब आपका आंसर बी होगा। Assertion is true, reason is गलत, तब आपका आंसर ये होगा। बोथ गलत, तब आपका आंसर ये होगा, है ना। तो आप देख लीजिए कि कौन सा वाला है इसमें। असर्शन दिया है parenchyma cells helps in storage of food, parenchyma food storage में हेल्प करती हैं, ये तो असर्शन दिया है, है ना। अब दिया है उसका reason, parenchyma cells are the main seats of photosynthesis, main seats of photosynthesis, यहाँ पर फोटोसिंथेसिस होता है भाई, ठीक है कि नहीं ठीक है। तो आपको क्या पता लगाना है, ये सही है, ये सही है, और सही भी है तो ये इसको ठीक तरीके से एक्सप्लेन कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा, या फिर दोनों ही सही हैं या फिर दोनों ही गलत हैं, उसके हिसाब से आपका आंसर यहाँ पर मैच होगा, ए बी सी या फिर डी। बता दीजिए आपका आंसर आपका मिल गया होगा। इजी सा क्वेश्चन है, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। तो इसका आंसर होगा बेटा बी वाला, बी वाला, यानी कि असर्शन सही है, रीजन गलत है। पैरेन्काइमा सेल्स स्टोर करती हैं लेकिन पैरेन्काइमा सेल्स में फोटोसिंथेसिस नहीं होती। आ गया कि नहीं आ गया? अरे बोलिए, sorry, but assertion is true, assertion और रीजन दोनों ट्रू हैं, लेकिन ये उसको ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है। आ गया कि नहीं आ गया बता दीजिए। तो ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन एक ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा, तो इसका मतलब इसका ऑप्शन कौन सा होगा बोलिए, बी वाला। This is the right answer. 17 वाला फिर सेम क्वेश्चन है वही, असर्शन और रीजन, ये आपको चार में से किसी एक पर टिक मारना है, एक असर्शन दिया होगा और एक रीजन दिया होगा। तो असर्शन है permanent tissue is composed of mature cells, mature cells से मिलकर बना होता है। रीजन इसका ये है कि meristematic tissue is a group of actively, actively dividing cells. बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बता दीजिए। तो अब बता दीजिए आपका आंसर आपको मिल गया होगा, सोच लिया होगा आपने कौन सा वाला सही है और कौन सा वाला गलत है। असर्शन और रीजन दोनों सही हैं but reason is the correct explanation तो ए, लेकिन दोनों सही हैं लेकिन रीजन एक्सप्लेनेशन नहीं कर पा रहा तो बी, दोनों सही हैं दोनों गलत हैं तो सी, और असर्शन ट्रू रीजन गलत तो सी, और दोनों गलत तो डी। अब आप देख लीजिए आपका कौन सा आंसर सही है। आंसर इसका होगा बेटा बी वाला, यानी कि ये वाला। ये दोनों सही है but this is not the correct explanation of असर्शन। एटीन्थ क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये फिगर हमने कॉपी में बनाया था, काफ़ी अच्छी तरीके से हमने इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी की थी, ठीक है कि नहीं? ठीक है, ये फिगर तो मैंने अभी भी अभी थोड़ी देर पहले आपको ब-, बना के दिखाया था। इसमें लिखा है in the diagram of location of meristematic tissue plant body given below, ये आपको बॉडी दी हुई है। Identify the type of meristematic tissues, इसका टाइप आइडेंटिफाई करना है, ए वाले पे कौन सा टाइप है और बी वाले पे कौन सा टाइप है, ठीक है कि नहीं? ठीक है, तो आपको जो मार्क किए हुए हैं रीजन ए और रीजन बी, तो रीजन ए में यानी कि यहाँ पर कौन सा टिश्यू होता है उसका नेम बताना है, और यहाँ पे कौन सा टिश्यू होता है उसका नेम बताना है। सारे बच्चों को आंसर पता चल गया होगा। फौजी भाई, नैतिक मंगल, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अरे ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन था सर, आ गया कि नहीं आ गया? एपिकल और लेटरल, एपिकल और lateral, this is the right answer. सारे बच्चों को आ गया कि नहीं आ गया बता दीजिए। पक्का सारे बच्चों को आ गया होगा बहुत अच्छे तरीके से, बोलिए पक्का आ गया ना? फौजी भाई, नैतिक मंगल, आदित्य, आ गया कि नहीं आ गया बता दीजिए। शुक्ला जी को तो बहुत अच्छे से आ गया होगा, शुक्ला जी हमारे बहुत स्मार्ट बंदे हैं, very smart boy Shukla ji. Okay बच्चे, चलिए तो प्लीज़ बच्चों इसी तरीके से पढ़ते रहिए। मैं और ज़्यादा आपके लिए इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए लेके आऊँगा, जिससे कि आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकें और इस एक टफ चैप्टर को बहुत अच्छे से सीख सकें। ओके बच्चों, अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे हैं, समझ में आ गए हैं, तो लाइक करिए और शेयर तो बहुत ज़रूर करिए भाई, क्योंकि काफ़ी सारे दोस्त आपके ऐसे होते हैं, काफ़ी सारे बच्चे जिनको ये चैप्टर बहुत परेशान करता है, उनको समझ में नहीं आता, तो आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके उनके भी अच्छे से मार्क्स आ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना तो ज़रूरी है ही है, जिससे कि आपके पास मेरे सारे के सारे वीडियो टाइम से पहुंच जाएं। ओके बच्चों, वेरी गुड बच्चों, good night, sweet dreams, good night बच्चों, हैप्पी नाइट्स, ओके बाय।